अब देखो नेक्स्ट क्या है, इसमें लिखा है P A स्लैश बी जो है वो ग्रेटर देन है, मतलब ग्रेटर देन है P A से, और विच वन इज करेक्ट, कौन सा करेक्ट है। इन सब में P B स्लैश ए है, बी स्लैश ए है, बी स्लैश ए है। अच्छा चलो पहले अगर मैं ए स्लैश बी का फॉर्मूला लगाऊं तो वो क्या होता है, A intersection B upon P B, यही तो होता है फॉर्मूला। ये P ए इधर है, यानी कि P A intersection B की जो वैल्यू है बड़ी होगी अगर P B को इधर भेज दिया P A into P B से। और यहां पे जो सेकंड पार्ट है इसमें लेस देन लगा है, तो इसका मतलब है सेकंड पार्ट, पार्ट की जो पॉसिबिलिटी है वो तो खत्म हो गई, ठीक है। इसका मतलब अब आपका जो ए सी डी ऑप्शन है उसमें है P B स्लैश ए, तो P B स्लैश ए क्या होता है, P B intersection A upon P A, या फिर बोलूं P A intersection B upon P A. इसका मतलब है आपको अगर P B स्लैश ए चाहिए तो वो P B स्लैश ए जो है वो कहीं ना कहीं इसके बराबर है, ठीक है। तो आप बताओ हमारे पास A intersection B भी है, इधर P B है, लेकिन चाहिए क्या है, P A। तो एक काम करो P A को इधर कर दो, P B को इधर कर दो इस वाले केस में, तो P A intersection B upon P B को इधर कर देंगे, P A को इधर। अब आप बताओ ये क्या बन गया, ये बन गया P B स्लैश ए और ग्रेटर देन किससे, P B से। तो कौन सा ऑप्शन आ जाएगा, सी पार्ट आ गया क्या, सी पार्ट आ गया, ठीक है, आया समझ में। तो इस तरीके थोड़ा सा आप रिलेट करना पड़ेगा आपको।